Hello friends, LGR study paramedical के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि बिहार paramedical पीएम और pmm के ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए बोर्ड के द्वारा जो ऑफिशियल नोटिस है वो जारी कर दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को पीएम और pmm के ऑनलाइन काउंसलिंग से संबंधित काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी सब जो है देने वाले हैं, जिसका जानकारी आपको होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। नहीं तो कई बार बच्चे क्या करते हैं, जानकारी के अभाव में समस्या कर बैठते हैं। तो बहुत ज़्यादा जानकारी आप लोगों को इस वीडियो के अंदर देखने को मिलेगा। आप लोग को Registration से लेकर एडमिशन तक का सारा प्रक्रिया पूरा डिटेल में बताएंगे और बहुत सारा ऐसे जानकारी बताएंगे जिसके मदद से आप लोगों को काफ़ी हेल्प जो है मिलने वाला है। और इसके इस वीडियो के बाद भी अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन बचता है, कोई भी अगर डाउट है, तो आप इस वीडियो के कमेंट में ज़रूर लिख दीजिएगा। आपके सारे के सारे डाउट का रिप्लाई हंड्रेड परसेंट दिया जाएगा और नहीं तो आपके सभी डाउट का एक वीडियो ही बना करके आपको रिप्लाई जो है दिया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरे पास बोर्ड के द्वारा जारी किया गया ऑफिशियल नोटिस है। जो भी बातें होगी वो नोटिस के आधार पर होगी, तो इसमें आपको कोई भी समस्या लेने की ज़रूरत जो है नहीं है। बात करते हैं कि जो बच्चे ऑनलाइन काउंसलिंग करवाना चाहते हैं उन लोगों को क्या करना होगा। तो आपको बता दें कि सबसे पहला काम आप लोगों को Registration करना होगा। क्या करना होगा? Registration. तो अब बहुत सारे बच्चे पूछेंगे कि सर Registration कौन करेगा, तो आपको बता दें कि सभी बच्चों को Registration करना, जितने भी बच्चे एडमिशन लेना चाहते हैं उन सभी बच्चों को Registration करना होगा। किसके लिए? काउंसलिंग करवाने के लिए। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा लंबा इंतज़ार न करने के कारण वो तो या फिर दूसरे कोर्स में एडमिशन ले चुके हैं या फिर ग्रेजुएशन में बीए में एडमिशन ले चुके हैं, तो वैसे लोगों को अगर नहीं लेना है तो आप Registration नहीं करेंगे। जिन भी लोगों को एडमिशन लेना है, काउंसलिंग करवाना है, तो आपको Registration जो है करना पड़ेगा। अब बात उठता है कि Registration आखिर जो है जो भी काउंसलिंग करवाएगा, अगर सबको करवाना है तो आखिर Registration हम करते क्यों हैं? तो जो बच्चे Registration करेंगे बोर्ड उसके बारे में सोचेंगे कि आप एडमिशन लेना चाहते हैं, और अगर आप Registration नहीं करवाते हैं तो बोर्ड आपके बारे में सोचेगी कि आप जो है एडमिशन नहीं लेना चाहते हैं। तो अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं, काउंसलिंग करवाना चाहते हैं, तो आपको Registration करना बहुत ही क्या है ज़रूरी है। आगे हम आप लोगों को बताएंगे कि कैसे Registration करना है, इसके लिए आपको टेंशन लेने की कोई जो है ज़रूरत नहीं है। तो Registration के बारे में आप समझ गए। दूसरा होता है choice filling. क्या होता है? चॉइस फिल आपको करना होगा। चॉइस फिल में आपको क्या करना है, तो चॉइस फिल में आपको जो है कॉलेज का चॉइस भरना होगा। इसमें आप अधिक से अधिक कॉलेज का नाम दे सकते हैं, जो भी कॉलेज आपको पसंद है। इसके बाद आपको कोर्स का नाम जो है फिल करना होगा। जो भी कोर्स आप लेना चाहते हैं तो कोर्स का भी चॉइस क्या कर सकते हैं आप फिल कर सकते हैं। जो भी आपको अच्छा लगता है, सबसे ज़्यादा जिसमें लेना चाहते हैं उसको एक नंबर पर रखेंगे, उससे कम वैल्यू वाले को दो नंबर पर, उससे कम वैल्यू वाले को तीन नंबर पर रखेंगे। तो कॉलेज और जो आपके कोर्स है उसका चॉइस फिल करना होगा। दूसरा काम ये चॉइस फिल करना है। तो सबसे पहले Registration करना है। Registration के जस्ट बाद आप दूसरा काम चॉइस जो है फिल कर सकते हैं। Registration और चॉइस फिलिंग करने के बारे में सारा जानकारी आपने जाना। अब हम कुछ महत्वपूर्ण जो है डेट्स देखते हैं इस ऑफिशियल नोटिस के आधार पर ही, जो कि आप लोगों को इसमें जो है बताया गया है और इसी के आधार पर आप लोगों को काम भी जो है करना होगा। सबसे पहला आप देख सकते हैं इम्पोर्टेंट जो है डेट्स दिए गए हैं, डेट एंड टाइम। सबसे फर्स्ट देख सकते हैं कि सीट मैट्रिक्स है ना, पोस्टिंग ऑन वेबसाइट, ये जो है ऑलरेडी पोस्ट हो चुका है। तो सीट मैट्रिक्स कैसे डाउनलोड करना है, उसमें कैसे देखना है, क्या देखना है, कितना महत्वपूर्ण है, इस पर एक वीडियो हम बना चुके हैं। इस चैनल के वीडियो लिस्ट में जाइए और सीट मैट्रिक्स वाला वीडियो देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा। दूसरा आप देख सकते हैं कि starting date of online registration and choice filling for seat allotment, ठीक है। तो आप Registration और choice filling का जो काम है वो देख सकते हैं कि 21/12/2021 से आप कर सकते हैं। तो Registration और choice filling का डेट आप ऑलरेडी समझ गए कि 21/12/2021 से करना है Registration और choice filling. कैसे Registration करना है, कैसे चॉइस भरना है, वो सारा का सारा जानकारी इस चैनल पर आप लोगों को दिया जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तीसरा काम देख सकते हैं कि last date of online registration है और choice filling for seat allotment है ना, एंड लॉकिंग। तो लास्ट डेट जो है चॉइस फिल करने का वो 26 तारीख है, यानी कि टोटल बोला जाए तो छः दिन आपको Registration और चॉइस भरने का जो है टाइम दिया गया है। अब बात उठता है कि फर्स्ट राउंड का provisional seat allotment, seat allotment first round का कब जारी किया जाएगा, तो पाँच एक दो हज़ार बाईस को जारी किया जाएगा। ये भी डेट फिक्स कर दिया गया है। अब पाँच एक दो हज़ार बाईस को जिस भी बच्चों का अगर फर्स्ट लिस्ट में नाम आ जाएगा तो वो क्या करेंगे, वो जाएंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। किसके लिए जाएंगे? Document verification. उसके पहले आप यहाँ पर देख लीजिए, आपका पाँच एक को मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा। सीट अलॉटमेंट कहते हैं इसको, क्या कहते हैं, सीट अलॉटमेंट। फर्स्ट राउंड का सीट अलॉटमेंट आएगा। इसके बाद downloading of allotment order, allotment order आप 10 तारीख तक डाउनलोड कर सकते हैं, 5 तारीख से 10 तारीख, 5 जनवरी से 10 जनवरी तक कर सकते हैं। अब जो भी बच्चे का अगर फर्स्ट राउंड सीट अलॉटमेंट में नाम आ गया, उन लोगों को क्या करना होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एंड एडमिशन करवाना होगा। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और एडमिशन का टाइम जो है आप देख सकते हैं कि फर्स्ट राउंड में जिसका भी नाम आएगा 6 जनवरी से लेकर के 10 जनवरी तक आप लोग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा सकते हैं और एडमिशन ले सकते हैं। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कहाँ जाना होगा, तो जो आपका यहाँ पर अलॉटमेंट ऑर्डर आएगा उसी पर लिखा रहेगा कि कहाँ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको जाना है। तो जो ये तो फर्स्ट राउंड का सर पूरा क्लियर हो गया कि कैसे क्या करना है। अब जिस बच्चों का नाम फर्स्ट राउंड में नहीं आया, खुदा ना खास नहीं ऐसा हो, सभी का आ जाए भाई, लेकिन कुछ बच्चे तो होंगे जिसका जो है अगर ज़्यादा रैंक होगा तो उसको सेकेंड राउंड में मौका दिया जाएगा। तो जिसका फर्स्ट राउंड में अगर नहीं आया तो देख सकते हैं कि second round provisional seat allotment order publication date, second round का जो आपका रिजल्ट है यानी कि जो अलॉटमेंट है वो सात जनवरी को आएगा और आप लोग जो है सात जनवरी से लेकर के इक्कीस जनवरी तक डाउनलोड कर पाएंगे। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है वो आप लोगों का सेकेंड राउंड वालों का 18 से 21 तक होगा और उसी के बीच में आप एडमिशन भी ले सकते हैं। तो ये है महत्वपूर्ण डेट्स। अब कुछ ऐसे महत्वपूर्ण जानकारी हम देने वाले हैं आपको जिसको जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बच्चे यहाँ पर ही क्या करते हैं, समस्या करते हैं। तो चलिए चीज़ों को डिटेल में हम लोग जानने की कोशिश करते हैं, एक एक चीज़ ध्यान समझिएगा, सारा का सारा प्रक्रिया आपको इसमें क्या होने वाला है पता चलने वाला है कि क्या आखिर कैसे करना है, ठीक है। यहाँ पर तीन नंबर पॉइंट जो है वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। क्या कर देख सकते हैं कि ऑनलाइन काउंसलिंग और Registration एवं choice filling की प्रक्रिया वन टाइम है। भाई साहब एक ही बार आपको मौका दिया जाएगा, तो जो डेट हमने बताया उसी डेट के बीच में आपको क्या करना होगा, Registration और चॉइस फिल कर लेना होगा। ऐसा नहीं है कि दो बार तीन बार आपको मौका दिया जाएगा, डेट बढ़ता रहेगा डेट बढ़ता रहेगा, ऐसा नहीं होगा। एक ही बार वन टाइम दिया जाएगा। तो जितने भी बच्चे एडमिशन लेना चाहते हैं उस टाइम में आप लोग ज़रूर जो है Registration और चॉइस फिल कर लीजिएगा। इसलिए अगर आप देख सकते हैं कि कोई अभ्यर्थी फर्स्ट राउंड में Registration नहीं करते हैं अथवा Registration कर अपना जो है चॉइस फिल नहीं करते हैं, Registration कर दिया चॉइस फिल नहीं करते हैं, तो वैसे सभी अभ्यर्थी अगले चक्र के लिए ऑनलाइन काउंसलिंग हेतु दोबारा Registration और चॉइस फिल का मौका जो है नहीं दिया जाएगा। अगर आप फर्स्ट राउंड में Registration और चॉइस फिल नहीं करते हैं तो सेकेंड राउंड में आप लोगों को कोई भी मौका नहीं दिया जाएगा, तो आप ज़रूर कर लीजिए। चार नंबर देख सकते हैं कि अंतिम रूप से भरे गए चॉइस सीट अलॉटमेंट से पूर्व अभ्यर्थी का जो पंजीयन ईमेल आईडी के माध्यम से जो है दिया जाएगा। जो आपके Registration नंबर है वो ईमेल आईडी पर भेज दिया जाएगा, तो वो तो ठीक बातें हैं। पाँच नंबर क्वेश्चन जो आपके पाँच नंबर जो पॉइंट है, वैसे अभ्यर्थी वैसे सभी अभ्यर्थी जिन्होंने निर्धारित अंतिम तिथि तक चॉइस फिल किया है उसके आधार पर सीट अलॉटमेंट जो है जारी किया जाएगा। फर्स्ट राउंड का सीट अलॉटमेंट हो या सेकेंड राउंड का सीट अलॉटमेंट हो, जितने भी बच्चे चॉइस फिल किए होंगे उसी के लिए अलॉटमेंट ऑर्डर में नाम आएगा और जो चॉइस नहीं फिल किए होंगे उसका नाम नहीं आएगा। तो ये तो आप जान गए कि क्या करना है नहीं करना है। छः नंबर सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण छः नंबर है, तो इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। अभ्यर्थी अपना सीट आवंटन रिजल्ट देखने हेतु निर्धारित तिथि को अकाउंट में लॉगिन कर अपना सीट आवंटन रिजल्ट देख सकते हैं। तो ये तो है कि फर्स्ट राउंड में जो सीट अलॉटमेंट आएगा वो कैसे देखना है, तो वो तो हम आपको आगे भी बता देंगे। और यहाँ पर देखिए, अगर कोई अभ्यर्थी अपने आवंटन आवंटित कॉलेज एवं ब्रांच से संतुष्ट नहीं है, मान लीजिए कि फर्स्ट राउंड में आपका नाम आ गया लेकिन जो आपको कॉलेज मिला है, जो आपको ब्रांच मिला है वो आपको पसंद नहीं है, तो ऐसे स्थिति में क्या करेंगे वो अभी देख लीजिए, नहीं तो आप भी पछताएंगे, ठीक है।
नहीं है तो आप देख सकते हैं कि प्रोविजनल अलॉटमेंट ऑर्डर डाउनलोड करने के क्रम में जब आप फर्स्ट राउंड का प्रोविजनल अलॉटमेंट ऑर्डर डाउनलोड कर रहे होंगे, क्रम में अगले राउंड के लिए अपग्रेडेशन है तो इच्छा व्यक्त करें। वहाँ पर आप लोगों को अपग्रेडेशन, ठीक है, अपग्रेडेशन का ऑप्शन होगा और एक ऑप्शन होगा यस का, एक ऑप्शन होगा नो का। अगर आपको कॉलेज और जो आपके कोर्स है वो अगर मनपसंद मिला है तो अपग्रेडेशन वाले ऑप्शन पर आप नो भर देंगे। अपग्रेडेशन का मतलब है कि आप सेकेंड राउंड के लिए इंतज़ार करना चाहते हैं, ठीक है। तो अगर फर्स्ट राउंड में अच्छा कॉलेज और ट्रेड मिल गया तो सेकेंड राउंड में हम क्यों इंतज़ार करें, तो वहाँ पर अपग्रेडेशन पर नो का आप जो है नो पर क्लिक कर दीजिएगा। और जिन बच्चों को फर्स्ट राउंड में मनपसंद कॉलेज और कोर्स नहीं मिला तो वो अपग्रेडेशन पर क्या करेंगे, यस पर क्लिक करेंगे। क्योंकि अगर आप सेकेंड राउंड का वेट करते हैं तो हो सकता है कि सेकेंड राउंड में आपको अच्छा कॉलेज और अच्छा कोर्स मिल जाए। इच्छा व्यक्त करेंगे, इच्छा व्यक्त करेंगे यस पर क्लिक कर दीजिएगा। जिसको अगर फर्स्ट राउंड में ही एडमिशन ले लेना है वो नो पर क्लिक कर दीजिएगा। आगे आप देख सकते हैं कि अगर कोई अभ्यर्थी अगले राउंड की काउंसलिंग के लिए अपग्रेडेशन हेतु अपनी इच्छा व्यक्त नहीं करते हैं, मान लीजिए कि आपने आप यस पर क्लिक कर दिया है, यानी कि आप अपग्रेडेशन नहीं करवाना चाहते हैं, तो उन्हें अगले राउंड की काउंसलिंग के लिए विचार नहीं किया जाएगा। तो आपको अगले राउंड में काउंसलिंग के लिए कोई भी विचार जो है नहीं किया जाएगा। अब देख सकते, अब, अब, अब इच्छा व्यक्त करते हैं, देखो एक मिनट एक मिनट, आपने क्या किया, अपग्रेडेशन पर जो है अपनी इच्छा अगले राउंड के लिए अपग्रेडेशन है तो अपनी इच्छा व्यक्त करें। अगर कोई विद्यार्थी जो है काउंसलिंग के लिए देख सकते हैं कि करते हैं तो उन्हें अगले राउंड के लिए विचार नहीं किया जाएगा। अगर आपने क्या किया, फर्स्ट राउंड में एडमिशन भी नहीं लिया और यहाँ पर अपग्रेडेशन में नो पर भी क्लिक कर दिए हैं तो फिर आपके सेकेंड राउंड में नहीं आएगा। तो अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो नो पे क्लिक कीजिए और अगर नहीं लेना चाहते हैं तो यस पर क्लिक कीजिए। अब जो बच्चे यस पर क्लिक कर देंगे उसको क्या करना होगा वो देखिए, क्योंकि जो बच्चे नो पर क्लिक करेंगे वो तो फर्स्ट राउंड में एडमिशन ले लेंगे, जो बच्चे नो पर क्लिक करेंगे वो ले लेंगे एडमिशन, और जो यस पर क्लिक करेंगे अपग्रेड करवाएंगे तो उसको क्या करना होगा वो देखिए, वो भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आवंटित अभ्यर्थी द्वारा डाउनलोड किए गए provisional allotment order document verification admission हेतु रिपोर्टिंग नोडल सेंटर का नाम तथा तिथि अंकित होगा। जो भी आपका अलॉटमेंट ऑर्डर आएगा उस पर रिपोर्टिंग सेंटर का नाम और डेट भी जारी किया जाएगा कि कहाँ जाना है और कब जाना है आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने के लिए, ठीक है। जिसके अनुसार अभ्यर्थी अपने संबंधित रिपोर्टिंग नोडल सेंटर पर निर्धारित तिथि तक जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएंगे और जो भी आपको डेट ये दिया जाएगा, जगह दिया जाएगा, वहाँ पर जाकर के आप जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएंगे। अब आगे देखिए एक महत्वपूर्ण चीज़, अगर कोई अभ्यर्थी किसी भी कारणवश निर्धारित तिथि तक अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं कराते हैं तो वैसे अभ्यर्थी आवंटित जो है अभ्यर्थी को अगले राउंड के लिए योग्य जो है मानते हुए सीट रिक्त मान लिया जाएगा और वे अगले राउंड के काउंसलिंग हेतु अयोग्य होंगे। देखिए, तो आप अगर नहीं पहुंचते हैं टाइम पर तो आपको वहां से एकदम साफ खारिज कर दिया जाएगा। लेकिन अगला देखिए, परंतु अगर फर्स्ट राउंड में किसी अभ्यर्थी को सीट आवंटन नहीं होता है तो वो अगले राउंड का वेट करेंगे। जो फर्स्ट राउंड में अगर नहीं मिला है तो अगले राउंड का वेट करेंगे। अब जो बच्चे फर्स्ट राउंड में अच्छा कॉलेज नहीं मिला और वो अपग्रेडेशन पर यस पर क्लिक किए हैं तो वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएंगे कि नहीं? तो हाँ, आपको भी फर्स्ट राउंड में ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा लेना है और एडमिशन नहीं लेना है तो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएंगे। समझ में आ रहा है? अगर आपने अपग्रेडेशन पर यस किया है यानी कि आप सेकेंड राउंड में भाग लेना चाहते हैं, सेकेंड राउंड का इंतजार करना चाहते हैं, हो सके कि सेकेंड राउंड में आपको अच्छा कॉलेज अच्छा ट्रेड मिल जाए, इसका इंतजार करना चाहते हैं, तो आप यस पर क्लिक किए होंगे अपग्रेडेशन पर। फिर भी आप जाकर के फर्स्ट राउंड में जो भी डेट जो भी आपको स्थान दिया गया होगा वहाँ पर जाकर के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाएंगे। और क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा इस पर भी हम एक वीडियो बना देंगे, तो वो सारा का सारा डॉक्यूमेंट भी आप तैयार रख लीजिएगा, ताकि जैसे ही अगर आपको मिले तो आप डॉक्यूमेंट सारा लेकर के जाइएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने के लिए, ठीक है। तो जो बच्चे अपग्रेडेशन में यस करेंगे वो भी आप करवाएंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, और फिर जब सेकेंड राउंड में आपका नाम आएगा तो आपको दूसरी बार डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करवाना पड़ेगा, डायरेक्ट आपको एडमिशन जो है मिल जाएगा। तो ये सारा का सारा जानकारी हमने आपको दिया है। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा के आइएगा। जो भी बच्चे का फर्स्ट राउंड में आ गया, आपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा के भी आ गया, तो वहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरीफाइड एक आपको स्लिप दिया जाएगा, वो स्लिप लेकर के कॉलेज में जाइएगा तो आपका एडमिशन जो है हो जाएगा। तो ये है शुरू से लास्ट तक का कुछ महत्वपूर्ण प्रक्रिया जो हमने आपको बताने की कोशिश की है। अगर वीडियो में कुछ जानकारी सही लगा हो और कुछ जानकारी में कुछ सीखने को मिला हो तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे इसी तरह से सारा का सारा जानकारी डिटेल में आप लोग को इस चैनल पर जो है मिलता रहे। Thank you so much. मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में।